Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है आज है 24 मार्च 2022 और यूपी बोर्ड का हिंदी का पेपर अभी अभी छूटा है, लगभग एक घंटे पहले ही। तो हम आपके लिए सबसे पहले पेपर लेकर आए हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हैं, टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, या फिर टेंथ क्लास में 2023 में पेपर देने वाले हैं, 2024 में पेपर देने वाले हैं, तो ये काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी बोर्ड से रिलेटेड सारी की सारी अपडेट, क्लास, पीडीएफ सब कुछ यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड कराया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं पेपर कैसा आया था, पेपर का रिव्यू कर लेते हैं। क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा पेपर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ये देखिए, पूरा कंप्लीट पेपर है और पूरे पेपर को अभी हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? तो इसका पीडीएफ भी आपको पेपर का मिल जाएगा, आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, जिस जिसको पीडीएफ चाहिए उनको पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो देखिए, पेपर का कोड था 901, पेपर का कोड था 801 एडी, यहाँ पर ये इसका कोड है एडी। तो पहला मतलब सात पेपर बनते हैं, उनमें से एक पेपर है ये। लगभग बारह पेज हैं इसमें। मुद्रित पृष्ठों की संख्या कितनी है? बारह। यहाँ रोल नंबर, अभ्यर्थी का नाम लिखा होता है। तीन घंटे पंद्रह मिनट का इसमें समय मिलता है। सत्तर नंबर यानी पूर्णांक का आपका पेपर आया था। क्लियर है फ्रेंड्स? अब यहाँ पर देख लेते हैं नोट में क्या लिखा है। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। तो पंद्रह मिनट आपको पढ़ना है, उसके बाद प्रश्नों के जवाब देने हैं। तो प्रश्नों को एक एक करके देख लेते हैं। खंड क, प्रश्न क एक के क का निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखिए, यानी कि आपके बहुविकल्पी प्रश्न हैं। त्रिवेणी रामचंद्र शुक्ल की कहानी संग्रह है। इंद्रजाल जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध उपन्यास है। शिक्षा और संस्कृति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है। अजंता डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय का नाटक है। क्लियर है? तो आप इसका आंसर अगर आपको पता है तो लिखिएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? क्या है अगला प्रश्न आपसे पूछा है, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के रचनाकार का नाम लिखिए। क्या है? ठलुआ क्लब, भूले बिसरे चित्र, आहुति और निर्मला, इनमें से किसी एक राइटर का नाम आपको लिखना है। आत्मकथा विधा की किसी एक रचना का नाम लिखिए, मतलब जो आत्मकथा विधा है उसकी किसी एक रचना का नाम लिखना है। कलम का सिपाही किस गद्य विधा पर आधारित रचना है, तो ये आपको लिखना है। निराला की साहित्य साधना के लेखक का नाम लिखिए। प्रश्न संख्या दो क्या है? ये अभी तक एक एक नंबर के सवाल थे, अब यहाँ से एक एक नंबर के और दो दो नंबर के भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो प्रश्न क्या है? द्विवेदी युग के किसी एक कवि का नाम लिखना है। भारतेंदु युग की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। और नेक्स्ट है, प्रयोगवादी कविता की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए, ये आपसे पूछा गया। क्लियर है? नेक्स्ट देख लेते हैं। तो आठ सौ एक A D page number third, question number third है और ये आपका गद्यांश आता है चार, हाँ, छः नंबर का आपका गद्यांश है।
निम्नांकित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश किसका है आप लोग पहचान कर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। गद्यांश है विश्वास पात्र मित्र से बड़ी भारी रक्षा रहती है। अभी इसी में आपको आंसर मिल गया होगा कि ये किसका है। जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे। और यह पूरा लास्ट तक पढ़िएगा। ऐसी ही मित्रता करने के लिए प्रयत्न पुरुष को करना चाहिए। तो ये आपका कंप्लीट हो गया होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको। और इनके आधार पर तीन प्रश्न है और उन तीनों प्रश्नों के आपको उत्तर लिखने हैं। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। पहला तो किस संदर्भ लिखना है, यानी कि किस राइटर का नाम लिखना है, लेखक का नाम लिखना है, गद्यांश में कहाँ से लिया गया है, पाठ का नाम लिखना है, तो वो तो आपको पता चल ही गया होगा, पहली लाइन में ही आंसर दे रखा था। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। रेखांकित अंश है सच्ची मित-, सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है। अच्छी सी मित-, अच्छी माता का सा धैर्य और कोमलता होती है। तो इसका आपको यहाँ पर व्याख्या करनी है। इसके बाद है हमें अपने मित्रों से क्या आशा रखनी चाहिए, तो इसका जवाब भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा कि हमें अपने मित्रों से क्या आशा रखनी चाहिए। देखिए, हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। और यहाँ खंड, इसी का ख प्रश्न है। देखिए, आप किसी एक गद्यांश को करना है। पहला गद्यांश था, दूसरा गद्यांश ये है। आज विज्ञान मनुष्यों के हाथों में अद्भुत और अतुल, अतुल शक्ति दे रहा है। उसका प्रयोग एक व्यक्ति और समूह के उत्कर्ष और दूसरे व्यक्ति और समूह को के गिराने में होता ही रहेगा। इसलिए हमें उस भावना को जागृत रखना है और उसे जागृत रखने के लिए कुछ ऐसे साधनों को भी हाथ में रखना होगा जो अहिंसात्मक त्याग भावना को प्रोत्साहित करें और भोग वासना को दबाए रखें। नैतिक अंकुश के बिना शक्ति मानव के लिए हितकारी नहीं होती है। वह नैतिक अंकुश के लिए चेतना या भावना ही दे सकती है। वही उस शक्ति को परिमित भी कर सकती है और उसे उपयोग भी, उपयोग को नियंत्रित भी। तो इसका गद्यांश का संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है और लेखक ने गद्यांश में क्या संदेश देना चाहा है उसके बारे में आपको लिखना होगा। तो दो दो नंबर के कुल मिलाकर छह नंबर के तीन प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। इसके बाद पद्यांश आता है। आपका पद्यांश किसी एक पद्यांश से आपको व्याख्या करनी उसकी होती है। क्लियर है? तो ऊदो मोहि ब्रज बिसरत नाही, वृंदावन गोकुल वन उपवन, सघन कुंज की छाही, प्रात समय माता जसुमत और नंद देख सुख पावत, माखन रोटी दयो सजायो, अति हित साथ खवावत, गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, सब दिन हसत सिरात, सूरदास धन धन ब्रजवासी, जिन सो हित जदुतात। तो इसका आपको क्या करना है, पद्यांश पूछा गया था, पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या, यानी कि आपको संदर्भ लिखना होगा, फिर उसके बाद व्याख्या करनी होगी। कुल मिलाकर दो प्लस चार, दो नंबर का संदर्भ और चार नंबर की इसकी व्याख्या आपको करनी है। दूसरा था इसमें सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्मा बल पर हो निर्भर, त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर, देश प्रेम में वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से विलसित आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। तो इसमें पहला वाला आसान था, सेकंड वाला थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लग सकता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है प्रश्न, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय और उसकी एक रचना का नाम लिखिए। तो जीवन परिचय में क्या आया है, दो नंबर में जीवन परिचय, एक नंबर में आपकी रचना लिखने के लिए। रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय। बहुत आसान है, पहले दो तो आपको याद होंगे ही। इसमें से किसी एक कवि का जीवन परिचय और उसकी किसी एक रचना को लिखना है। तुलसीदास, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रानंदन पंत की पूछी गई है। इसके बाद अगर हम देखें तो जीवन परिचय आपकी कंप्लीट होते हैं। इसके बाद संस्कृत गद्यांश का, चलिए फ्रेंड्स, इसके बाद क्या करना है आपको, निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। एयं नगरी विविध धर्माणा संगम स्थली महात्मा बुद्धः तीर्थकरः पार्श्वनाथः शंकराचार्यः कबीरः गोस्वामी तुलसीदासः अन्य च बहवः महात्मनः अत्रागत्य स्वयी स्वीयान विचारान प्रसारयन्। न केवलं दर्शने साहित्ये धर्मे अपितु कलाक्षेत्रे अपि इयं नगरी विविधानां कलानां शिल्पानाञ्च कृते लोके विश्रुता। अत्रत्या कोश कोशे साटिकाः देशे देशे सर्वत्र स्पृहान्ते। तो इसका आपको क्या करना है, हिंदी करनी है। इसके बाद आप इसका भी कर सकते हैं, अथवा में दे रखा है माता गुरुतरा भूमे खात पितोच्चर तर स्तथा मनः शीघ्रतरम वातात चिंता बहुतरी तृणात। तो आप इसका भी कर सकते हैं। तो किसी एक गद्यांश का या पद्यांश, गद्यांश का या श्लोक का आपको अनुवाद करना होगा, ये आपसे पूछा गया। इसके बाद देख लेते हैं। इसके बाद है अपनी पाठ्यपुस्तक से आपको कंठस्थ कोई श्लोक जो आपने याद किया हो, जो इस प्रश्न पत्र में ना हो, अर्थात आपको इसको छोड़ के आपकी पाठ्य पुस्तक में जो भी दे रखा था वो आपको लिखना है। इसके बाद क्या है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखने हैं, तो इनके उत्तर लिखने हैं, दो हैं दो नंबर में। वाराणसी नगरी कस्य कुले स्थिता, तो कस्य की स्थान पर आएगा। पुरुराजः केन सह युद्धम अकरोत्, भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, कः ब्रह्मचर्य वासम अकरोत्, तो इनमें से किसी एक को आपको लिखना होगा। इसके बाद क्या है, करुण रस अथवा हास्य रस का सोदाहरण परिभाषा लिखनी है। उसके बाद उपमा अलंकार या उत्प्रेक्षा अलंकार की उदाहरण सहित परिभाषा लिखनी है। सोरठा छंद या रोला छंद की परिभाषा, उसका एक उदाहरण लिखना है। क्लियर है? तो आपको रस से, उपमा और अलंकार से और छंद से एक एक प्रश्न दो दो नंबर में पूछे गए, छह नंबर में कुल मिलाकर। निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए, तो आपको शब्द बनाने है, जैसे आपको बनाना है क्या, अ से बनाना है, अधि से बनाना है, अनु से बनाना है, सु से बनाना है, पर से बनाना है, निर से बनाना है, तो किन्हीं तीन के मेल से बनाना है, आसान है ये तो, ठीक। तो यहाँ आपको कर ही लोगे, इनमें तो कोई समस्या नहीं आएगी। मैं आपको सॉल्यूशन थोड़ी दूंगा, यहाँ पे छोटा सा वीडियो होगा, सिर्फ आपको क्वेश्चन बताए जाएंगे, कौन कौन सा पेपर दिखाया जा रहा है पूरा। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का उपयोग करके एक एक शब्द बनाइए। वा, वट, आई, ता, त्व, इन सभी से एक एक दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाना है। इसके बाद क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के समास विग्रह कीजिए। माता पिता, त्रिनेत्र, भवानी शंकर, एकदंत और नर नारी, इनके क्या करने हैं, समास विग्रह। इसके बाद क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के तत्सम रूप में लिखिए। कान, महुआ, हाथ, पंख और बानर, ठीक। तो इनके क्या लिखने हैं, तत्सम रूप लिखने हैं, जो कि तद्भव दे रखे हैं, तत्सम रूप में आपको लिखना है। इसके बाद क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। चंद्रमा, कामदेव, कपड़ा, आकाश, गंगा, आसान है, आपने लिख दिए होंगे। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम बताइए। इति प्लस आदि इत्यादि, प्रति प्लस उत्तरम प्रत्युत्तरम, नारी प्लस उपदेश नारी उपदेश, लघु प्लस आदाय लघुदाय, ठीक। तो इनके संधि विच्छेद और संधि का नाम भी लिखना है, तो ये आप लिख ही दोगे इसमें, क्लियर है। इसमें यण संधि, इसमें यण संधि, इसमें क्या होगा, नारी उपदेश, ठीक। यहाँ विसर्ग संधि वगैरह, लघु प्लस आदाय लघु अदाय, तो इस तरीके से लिखना है आपको, क्लियर। चलिए इसके बाद क्या है, विभक्ति लिखनी है, पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप लिखना है, फल या मति का, नदी या मधु का, ठीक। दोनों में से किसी एक, चाहे तो फल का लिख दीजिए और नदी का लिख दीजिए, कोई भी दो पेयर बना के लिख दीजिए। इसके बाद क्या है, किसी एक धातु लकार पुरुष तथा वचन का उल्लेख कीजिए। अपठतम अपठत हसेयम, इनमें से क्या है, दो नंबर में आपका एक के धातु लकार पुरुष और वचन लिखना है, ये आपसे पूछा गया है। इसके बाद क्या है, इसके बाद है निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। हम दोनों घर जा रहे हैं, उसे पढ़ना चाहिए, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, विद्या सब धनों में प्रधान है। इनके क्या करने हैं आपको? दो वाक्यों के संस्कृत में अनुवाद करने हैं। इसके बाद निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। निबंध छः नंबर में आता है और विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व, देशाटन से लाभ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, विज्ञान से लाभ और हानि। तो इसके बारे में आपको छः नंबर में एक निबंध लिखना होता है। इसके बाद क्या है, अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित में से प्रश्नों में से एक उत्तर दीजिए, एक का उत्तर दे। देखिए इसमें क्या होता है कि जो आपका जिले के वाइज होता है, अब आपका जौन सा जिला है उसके हिसाब से आपको लिखना है। तो इसमें तुमुल खंडकाव्य है, तुमुल खंडकाव्य के आधार पर यहाँ पर क्या है, नायक का चित्रांकन कीजिए। यहाँ मेघनाद लक्ष्मण युद्ध की कथा अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पर कर्ण के ऊपर ऐसे ही प्रश्न पूछा गया है। इसी तरीके से अग्र पूजा पर पूछा गया है, करमवीर भरत पर पूछा गया है, ठीक। तो दो प्रश्न होते हैं, दोनों ही आपको सॉल्व करने होते हैं, फर्स्ट और सेकंड, ठीक। तो जो आपके जिले के हिसाब से होता है, जो आपके जोन में आता है एक तरीके से, उसको आपको करना है। जैसे मेवाड़ मुकुट हुआ, मुक्तिदूत, मुक्तिदूत खंडकाव्य हुआ, तो इसमें से आपको जो भी है आपका सुभा जय सुभाष से था, या फिर मातृभूमि के लिए, या फिर ज्योति जवाहर, इनमें से आपको जो भी आपके सिलेबस में था, जो भी आपके जोन में था, जिले में था, उसको आपको लिखना था। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए, तो यूपी बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं, यूपी बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं, आपको पेपर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में आपको अगर पेपर चाहिए तो लिख दीजिएगा, आपको पेपर का पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.